hello students, मैं आरती आप सबका वेलकम करती हूँ to Aarti education world. Dear students, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपकी नाइन्थ क्लास की Social Science की worksheet, worksheet number 58, जिसकी डेट है 26 November 2020। स्टूडेंट्स, ये जो आपकी वर्कशीट आई है ये आपकी भूगोल विषय से है, ठीक है, और ये आपका चैप्टर 2 जो आपका पार्ट 2 है भारत का भौतिक स्वरूप, और इसी में आज हमको करना है मानचित्र कार्य भारत के भौतिक स्वरूप में, ठीक है। चलिए, आज जो आपकी वर्कशीट है इसमें इसके दो सेक्शन हैं। एक तो आपको पॉइंट आउट करने हैं कुछ जगह, और वो को क्या क्या चीज़ें हैं। एक तो आपको अरावली पर्वतमाला दिखानी है, अनाईमुडी पर्वत चोटी दिखानी है, छोटा नागपुर का पठार हमें शो करना है मानचित्र में, कोंकण तट को भी दर्शाना है और पश्चिमी घाट को दर्शाना है, ठीक है। तो चलिए अब हम कर लेते हैं आपकी वर्कशीट। चलिए, ये जो बच्चों, ये जो आपका मैप दिया हुआ है आपकी वर्कशीट में, आप, आपको इसमें भरना है। तो बेसिकली आप क्या करेंगे, आप दुकान से एक अपना पॉलिटिकल मैप यानी कि भारत का राजनीतिक जो मानचित्र है उसको ले आएंगे, अपनी कॉपी में पेस्ट करेंगे और उसमें पॉइंट आउट कर देंगे कि कहाँ पे क्या क्या है। ये पांचों चीज़ें जो पूछी हैं आप इसको इस मानचित्र में दर्शा देंगे। या फिर एक काम और कर सकते हैं, इसी वर्कशीट को आप डाउनलोड कर लीजिए और अपनी कॉपी में चिपका लीजिए, फिर कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए अब करते हैं अपना सोल्व। देखो बच्चों, ये आपका जो मैप है ये आपकी एनसीईआरटी की बुक में है, ठीक है। तो जो आपको 5 पॉइंट करने को दिए हैं, चलो उसको करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमें दे-, देखनी है अरावली पर्वतमाला कहाँ पे है। तो बच्चों आपको पता ही है अरावली पर्वतमाला आपकी दिल्ली से ही शुरू हो जाती है इनफैक्ट, और ये आपको दिखानी है यहाँ पे राजस्थान में, है ना। तो जो ये आप देख पा रहे हैं ये है आपकी अरावली पर्वतमाला, ठीक है। ये बहुत सबसे पुरानी पर-, पर्वत श्रेणियों में से माना जाता है और इसकी कंडीशन मतलब ज़्यादा ऊंची ये आपकी नहीं है। ये जो पर्वत, पर्वत श्रेणी है ये जीर्ण शीर्ण अवस्था में है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं दूसरा पॉइंट जो हमसे पूछा है, अनाईमुडी, ठीक है। तो अनाईमुडी जो पर्वत श्रेणी है आपकी, ये यहाँ पे है आपकी, ठीक है। ये आपकी यहाँ पे अनाईमुडी पर्वत श्रेणी आपको मिलेगी और यहाँ पे आप ये इसकी ऊंचाई, ये पता है आपको दक्षिण क्षेत्र में यानी कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अगर आ जाए तो वो भी आपको अनाईमुडी लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आप, आपको ये चोटी मार्क करनी है, ठीक है। आप इसको पर्वत बना के मार्क करिए क्योंकि आपको जो मानचित्र होता है उसमें कैसे पर्वत बना के मार्क करते हैं, तो आप इस पे यहाँ पे पर्वत बना लीजिए, ठीक है। और ये इसकी जो ऊंचाई है ना बच्चों, इसकी ऊंचाई है आपकी लगभग two hundred two, two thousand six hundred ninety five है ना, दो हज़ार छः सौ पचानवे मीटर है इसको, तो आप यहाँ पे इसको अनाईमुड़ी मार्क कर देंगे। दो हो गए आपके। अब आ जाते हैं तीसरा। तीसरा इन्होंने हमसे पूछा है छोटा नागपुर का पठार। तो बच्चों छोटा नागपुर का पठार आपका छत्तीसगढ़ में पड़ता है, है ना। ये इधर के जो एक दो और राज्य हैं उन तक भी फैला हुआ है। तो छोटा नागपुर का पठार आप यहाँ पर मार्क करेंगे, ठीक है। ये आपका छोटा नागपुर का पठार बच्चों यहाँ पे आपका पड़ेगा, ठीक है। चलिए ये आपका हो गया छोटा नागपुर का पठार। अब चलते हैं जो हमारा फोर्थ पॉइंट इन्होंने हमसे पूछा है। क्या पूछा है फोर्थ पॉइंट? फोर्थ पॉइंट आपकी वर्कशीट में पूछा गया है पश्चिमी घाट। तो पश्चिमी घाट कौन सा है? पश्चिमी घाट आपका ये पड़ेगा, ये सारा का सारा आपका पश्चिमी घाट है। और पश्चिमी घाट को इन्होंने तीन भागों में है बटा हुआ है हमारा पश्चिमी घाट। तो जो पहला वाला कोंकण तट हमारा कौन सा होगा? जो पहला वाला महाराष्ट्र से लेके जो गोवा तक का विस्तार है, इसको बोलते हैं कोंकण तट। क्या बोलते हैं? ये आपका होगा कोंकण तट, ठीक है बच्चों। यहाँ पे आपको लिखना है कोंकण, ठीक है। ये आपका कोंकण हो गया, ये मैंने आपको बताया, ये आपका पश्चिमी घाट हो गया, है ना। और यहाँ पे मैंने आपको अनाईमुड़ी बताया था, है ना, ये आप अनाईमुड़ी लिख लेना इस पे। और ऊपर भी मैं आपको बता चुकी हूँ सारी, ये छोटा नागपुर का पठार है, ठीक है। और यहाँ पे आप मार्क करेंगे अपने मानचित्र में अरावली, ठीक है। ये आपके हो गए पांचों पॉइंट। देख लेते हैं आपके उसमें और तो कोई और तो कोई नहीं बचा नहीं, यही थे हमारे, हमने पांचों के पांचों पॉइंट आउट कर लिए हैं। अब कर लेते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स। तो अब क्वेश्चन पे क्या पूछा है, काराकोरम श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो बच्चों आपको पता है काराकोरम जो श्रेणी है उसमें आपकी सबसे ऊंची चोटी है केटू, है ना, केटू पर्वत है, सबसे ऊंची चोटी है काराकोरम श्रेणी में। और दूसरा क्वेश्चन पूछा है नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच में कौन सी पर्वत श्रृंखला स्थित है? तो नर्मदा और जो ताप्ती नदी है उन दोनों के बीच आपकी सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है। देखिए मैप में देख लीजिए, ये आपकी सतपुड़ा पर्वत श्रेणी बच्चों, ये है आपकी यहाँ पर सतपुड़ा रेंज, ठीक है। तो ये आपकी नर्मदा और ताप्ती के बीच पड़ रहा है, ठीक है। ये तापी नदी है आपकी, है ना, और इधर नर्मदा है, और तो ये इसके बीच में आपकी क्या आ रही है, इसमें आपकी आ रही है सब सतपुड़ा। देखिए ये ऊपर इसके नर्मदा है और ये नीचे तापी नदी है, ठीक है। तो ये हो गया आपका नर्मदा और तापी नदी के बीच क्या पड़ता है, सतपुड़ा पर्वत श्रेणी। विंध्य श्रेणी के उत्तर में कौन सा पठार स्थित है? तो विंध्या श्रेणी के उत्तर में मालवा का पठार है, ठीक है।
चलिए अब चलते हैं अपने चौथे क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन हमसे वर्कशीट में पूछा है, कोरोमंडल तट के पास स्थित भारत के दो राज्यों के नाम बताइए। तो जो आपका कोरोमंडल तट पड़ता है उसके पास के राज्य हैं आपके आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। ये दोनों राज्य के पास आपका कोरोमंडल तट पड़ता है। ठीक है बच्चों, तो इसका आंसर आप ये लिख देंगे। पूर्वी घाट भारत के मानचित्र पर मानचित्र में किस दिशा में स्थित है? तो ये पूर्वी घाट आपका कहाँ पड़ेगा? दक्षिण पूर्वी दिशा में पड़ता है। जो आपका पूर्वी घाट है, अगर हम भारत का मानचित्र देखें तो कहाँ पड़ता है? दक्षिण पूर्वी। तो आपका जो जम्मू कश्मीर है, जो आपका ये आपका आपका जो मैप है तो उसमें ऊपर की ही तरफ जो भारत का मैप है, मैं आपको एक बार मानचित्र में थोड़ा सा शो कर देती हूँ। देखिए ये जो आपका मानचित्र है ये यहाँ पे, ठीक है, ये यहाँ पे आपको ये मिलेगा। ठीक है, तो आप इसको यहाँ पे मार्क कर लेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया आपका इस वर्कशीट का अगला लास्ट क्वेश्चन। पूर्वी घाट भारत के मानचित्र की किस दिशा में पड़ता है? तो दक्षिण पूर्वी दिशा हो गई वो। ठीक है बच्चों, तो ये हो गई आज की आपकी वर्कशीट। होपफुली वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। बच्चों अगर वीडियो से आपको हेल्प मिलती है तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना और एक अपना कमेंट भी छोड़ना। Thank you students.